हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज हम आप सभी की एक नई रेसिपी लेकर आए हैं, कुरकुरी रसीली रस से भरी jalebi, बिल्कुल हलवाई जैसी। पर उससे पहले आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। jalebi बनाने के लिए मैंने नरिश मैदा यूज किया, जिसकी डिटेल वीडियो मैंने अपलोड की है। jalebi बनाने के लिए मैंने 1 कप मैदा ली हुई है और इसमें मैं डालूँगी 1/3 कप दही। ये एकदम खट्टा दही होना चाहिए। और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें जितना मैंने दही डाला है उतना ही मैं पानी यूज़ करूँगी। तो 1/4 कप मैं इसमें पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालती जाऊँगी और इसे मिक्स करती जाऊँगी। और हमें इसका एक स्मूथ सा बैटर बना के तैयार करना है। तो ऐसे ही हम इसे मिक्स करते जाएंगे, पानी डालते जाएंगे और एक स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। बैटर हमें इसे काफ़ी देर तक अच्छे से फेंटना है, ताकि जितना ज़्यादा हम इसे फेंटेंगे हमारी खमीर उतना ही अच्छा होगा। और खमीर अच्छा होगा तो हमारी jalebi भी एकदम रस भरी और कुरकुरी बनेगी, बिल्कुल हलवाई जैसी। देखिए हम इसे लगातार, हमें इसे कम से कम 5-6 मिनट ही इसे फेंटना ही है और ऐसे ही हम फेंटते जाएंगे और इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। jalebi बनाने का सबसे यही एक टिप्स है कि इसे हमें सबसे ज़्यादा फेंटना है। जितना ज़्यादा हम इसे फेंटेंगे और जितने ज़्यादा टाइम के लिए हम इसे खमीर के लिए रखेंगे, उतना ही ज़्यादा jalebi हमारी जो एकदम अच्छी कुरकुरी और रसभरी रहेंगी। देखिए हमारा बैटर बन के तैयार हो चुका है। देखिए कितना स्मूथ है। और इसे हम ढक के ओवरनाइट के लिए रख देंगे। हमने ढक दिया है। चलिए अगले दिन अब हम करते हैं सीरा की तैयारी। इसके लिए मैंने 2 कप शक्कर लिए और इसमें डालेंगे 1 कप पानी, जितनी शक्कर उससे आधा पानी। तो इसे अच्छे से घोलते हुए हमें शक्कर को अच्छे से घोल लेना है और इसका हमें सीरा बनाना है। सीरा इसमें हमें कोई तार वाला सीरा नहीं चाहिए, हमें शक्कर अच्छे से घुल जाए, थोड़ी सी उबाल आ जाए और जो तार पड़ना शुरू होने लगे उससे पहले ही हम इसे बंद कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे इलायची, 2 इलायची। इसे हल्का सा मैंने क्रश कर लिया है और ताकि इसकी जो छिलके ना खुल जाए। देखिए हमारी शक्कर घुल गई है। अब हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। मैंने आधा नींबू लिया है और इसे डाल देंगे आधा नींबू का रस।
नींबू का रस हमें इसलिए डालना है ताकि हमारा क्रिस्टलाइज ना हो और इसे हम ऐसे चलाते रहेंगे और ताकि इसमें अच्छे से उबाल आ जाए। देखिए इसमें उबाल आने लगा है, सीरा हल्का सा गाढ़ा हो गया है और हम आपको दिखाते चेक करके। देखिए इसमें चिपक रहा है लेकिन तार नहीं बना अभी। तो ये परफेक्ट सीरा बनके तैयार हो चुका है। गैस फ्लेम को ऑफ कर देंगे, सीरा को साइड में रख देंगे। चलिए देखते हैं जो बैटर हमने ओवरनाइट के लिए रखा था इसमें खमीर हो गया है और अब हम इसे अच्छे से फेंटेंगे। हमें इसे चार से पाँच मिनट अच्छे से फेंटना है ताकि अच्छे से स्मूथ हो जाए। और देखिए कितना अच्छा हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है Baking soda और इसे भी मिक्स कर देंगे। और इसे मिक्स करने के बाद हमें इसे सिर्फ आधा मिनट ही चलाना है, मिक्स कर देंगे अच्छे से। अब हम लेंगे एक Piping bag और इसमें हम भरेंगे ये हमारा बैटर। अगर आपके पास कोई और पन्नी हो, जैसे नमक के पैकेट की हो या किसी और पैकेट की भी हो तो चल जाएगी। आपके पास Piping bag है तो आप इसी में ही भर लीजिए। अब हम लेंगे एक Piping bag और इसमें हम अपना बैटर भर लेंगे। देखिए मैंने इसे भर लिया है। अब हम इसे ऊपर से कोई रबर बैंड हो उसे बंद कर लेंगे। देखिए मैंने इसे इससे पैक कर लिया ताकि हमें कोई प्रॉब्लम ना हो जब हम इससे jalebi बनाएंगे। तो देखिए मैंने इसके ऊपर से काट लिया है। अब मैंने ली एक पैन, उसमें मैंने घी डाला है। इसमें घी हमें ज़्यादा नहीं भरना है। अब हम इसमें देखिए हम आपको दो तरह की jalebi banana दिखाएंगे। ये है सिंगल सिंगल, आप ऐसे ही बनाते जाइए और रोल रोल करके बनाइए। और जो लास्ट में तोड़ेंगे वो इसी के ऊपर डाल देंगे। इससे क्या है हमारी jalebi अलग-अलग नहीं जाती है। अब इसके बाद हम आपको एक बार और दिखाएंगे जैसे बिल्कुल हलवाई बनाते हैं, एक के साथ एक बिल्कुल मिक्स करते हुए। ये सिंगल सिंगल अलग है। देखिए jalebi हल्की सी कलर आ गया है। अब हम इसे पलट देंगे और दूसरी साइड इसे ऐसे ही सेक लेंगे। हमें इसे पहले तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है, फिर हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना है। देखिए हमारी jalebi का कलर आ गया है। अब मैंने इसे सीरा में डाल दिया है। इसी तरह सबका कलर आता जाएगा, हम एक एक करके सीरा में डालते जाएंगे और इसे हल्का सा डिप कर देंगे ताकि ये अच्छे से डिप हो जाए। और दूसरी साइड ये देखिए मैंने बिल्कुल हलवाई जैसी एकदम मिक्स करते हुए jalebi बनाई है ना। I hope आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। देखिए हमारी jalebi है कितना रस भरा हुआ है, कितनी सुंदर लग रही है देखने में। तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। Thank.